बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो हमारे बचपन की यादें ताज़ा करती हैं। इसे बनाने के लिए चाहिए हमें दो बड़े आलू। इसको मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है और अब हम इसको मैश कर लेंगे। अब जी ये मैश हो चुका है। अब हम इसके अंदर एक छोटी कटी प्याज चॉप करके डाल देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। एक टेबल स्पून के करीब हम इसमें अनारदाना ऐड कर देंगे और तीन से चार हरी मिर्चें हमने इसमें काट के ऐड कर देनी है। अब यहाँ पे मैंने वन टीस्पून के करीब ज़ीरा ऐड कर दिया है। हस्ब ज़रूरत आपने नमक ऐड करना है। वन टीस्पून आपने इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। वन टीस्पून आपने इसमें सूखे धनिया का पाउडर ऐड करना है। हाफ़ टी स्पून आपने इसमें हल्दी ऐड करनी है और वन ही टीस्पून आपने इसमें सूखा धनिया हाथ से मसल के ऐड कर देना है। अब हम इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब जी हमारा मिक्सचर जो है वो कम्प्लीटली मिक्स हो चुका है। अब हम अपने हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से। अब हम थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे अपने हाथों में और उसको एक शामी कबाब की शेप दे देंगे इस तरह से। आपने बहुत बड़ी नहीं बनानी, नॉर्मल साइज़ में बनानी है। मैं ये थोड़ी छोटी बना रही हूँ। अब जी हमने ये बना के एक प्लेट में रख देनी है। अब हम यहाँ पे इसका जो मेन स्टेप है वो इसकी कोटिंग का बनाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए एक कप बेसन, आधा कप हमें चाहिए चावलों का आटा, हस्ब ज़रूरत नमक चाहिए हमें, हाफ़ टी स्पून हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर डालना है, हाफ़ टी स्पून हमने इसमें सूखा धनिया का पाउडर ऐड करना है और हमें हस्ब ज़रूरत इसके अंदर पानी को मिक्स करना है डाल के, जिससे हमारा जो बैटर है ये वो ना ज़्यादा पतला हो ना ही ज़्यादा थिक हो। तकरीबन इसके अंदर थर्ड हाफ़ कप जो था वो पानी का डल के ये जो बैटर है वो रेडी हो गया है। ये बहुत कम टाइम में रेडी हो जाती है और बहुत ही क्रंची बनती है, क्रिस्पी सी। बाहर से चीज़ें खाने से अच्छा कि आप अपने घर में अपने हाथों से चीज़ें बनाएं। हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर अपनी जो tikki है वो कोट कर लेंगे। तो ये कोट हो चुकी है और ये बिल्कुल तेल के अंदर फ्राई होने के लिए रेडी है। अब हमने एक पैन ले लेना है, उसके अंदर मैंने ऑयल ऐड कर दिया है, उसको आपने गर्म कर लेना है। आपने इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है, बहुत तेज़ आंच मत कीजिएगा वरना बेसन की जो कोटिंग है वो जल जाएगी। और मीडियम फ्लेम पे बनाएंगे तो इसका बहुत ही खूबसूरत सा कलर आएगा, जैसे कि आप मेरी वीडियो में देख रहे हैं। ये इतनी कोई लजीज बनी थी ना कि मैं आपको क्या बताऊं। आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये जी कम से कम पंद्रह मिनट से बीस मिनट के अंदर बन के रेडी हो जाती हैं। अगर कोई मेहमान आ जाए तो आप फटाफट ये रेसिपी बना सकते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसको लाइक करें, इस पर कमेंट करें। और हमारी टिक्कियाँ सर्विंग के लिए तैयार हैं। अल्लाह ताला हम सब के दस्तरखान में बरकत डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।